Hi guys, Himanshu Gurha this side. सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं जिन लोगों ने बीजेपी को वोट दिया, जिन लोगों ने भगवा रंग को वोट दिया, जो लोग चाहते हैं। वैसे मैं किसी भी पार्टी की साइड नहीं हूँ, मैं किसी भी पार्टी को फेवर नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ उसको फेवर करता हूँ जिसको हमारे वोट्स की वैल्यू पता है। तो गाइस, मेरा ऐसा नहीं है कि मैं कांग्रेस को सपोर्ट नहीं करता या सपा को सपोर्ट नहीं करता या XYZ किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करता, बट मेरा कहने का सिंपल सा मतलब ये है कि जो पार्टी काम कर रही है उसको वोट देना चाहिए। आज बीजेपी कर रही है, कल को हो सकता है कि कोई और पार्टी काम करे, कोई नई पार्टी आए, तो आप लोग उसे वोट दीजिए। और ठीक है गाइस, एंड हमेशा एक सिंगल गवर्नमेंट किसी भी इकोनॉमी के लिए सबसे अच्छा रहता है, क्योंकि जितनी भी इकोनॉमीज़ हैं वहाँ पे सिंगल गवर्नमेंट का अगर रूल रहेगा तो वहाँ पे आपकी इकोनॉमी हमेशा बूम करेगी। क्यों? क्योंकि उनके पास फुल पावर रहती है किसी भी बिल को पास कराने के लिए, कुछ भी एक नया इम्प्लीमेंट करने के लिए, कुछ नए प्रोजेक्ट्स को क्लियर कराने के लिए। तो एनीवेज, चलो ये तो हो गया आज का जो रिज़ल्ट आया है उसके लिए बात। उस रिज़ल्ट को मार्केट ने भी थम्स अप दिया है और काफ़ी अच्छी रैली आई है। यूक्रेन रशिया की वॉर ख़त्म हो चुकी है ऑलमोस्ट, अभी कुछ क्लियर होना बाकी है जो शायद आज कल में या इस वीक में क्लियर हो जाएगा। But market thumbs up already दे चुका है और काफ़ी अच्छी रैली आ चुकी है 2 दिनों के अंदर। आज गाइस गैप अप ओपनिंग हुई, थर्सडे का दिन था, एक्सपायरी दिन था। एक्सपायरी का डे क्या और क्या रहता है कि बहुत वॉलेटिलिटी रहती है, तो ट्रेड पिक करना बहुत मुश्किल होता है। तो ये वीडियो सिर्फ उनके लिए है जो प्योरली इंट्राडे ट्रेडर्स हैं। मैं स्विंग ट्रेडर या मैं पोजिशनल ट्रेडर्स की बात ही नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, सिर्फ जो प्योरली इंट्राडे ट्रेडर्स हैं, जिनकी जो बहुत फास्ट मूवमेंट को कैच करना सीख सकते हैं या जो करना जानते हैं, सिर्फ ये वीडियो उनके लिए है। तो प्लीज़ अच्छे से इस वीडियो को देखें। और ये लाइव वीडियो नहीं है, लाइव ट्रेड नहीं हो रहा है, ये अभी रात के 9 बज रहे हैं, क्योंकि मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिलता थर्सडे वाले दिन ट्रेड को पिक करके एंड then मैं ये वीडियो बना पाऊँ, क्योंकि आजकल मूव्स इतने इंपल्सिव होते हैं ना कि वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता है। तो थर्सडे वाले दिन स्पेशली तो ट्रेड मैं ले चुका था, ट्रेड कर लिया है मैंने। मैं आपको दिखाऊंगा कि ट्रेड क्या था, किस टाइम लिया मैंने, कैसे किया एंड उसको मैनेज कैसे किया और मैंने किस तरीके से ट्रेड पिक किया। मुझे ऑलमोस्ट 2 लाख रुपीज़ का प्रॉफिट आया है निफ्टी बैंक के अंदर और ऑप्शन के अंदर। तो चलते हैं सीधा एनालिसिस पार्ट पे, आपको दिखा देंगे कि कैसे ये ट्रेड मैंने पिक किया और कैसे इसमें मैंने प्रॉफिट लिया आज। ठीक है गाइस, चलो एनालिसिस पार्ट पे आते हैं।
ठीक है, और अभी हम आ गए हैं उस पर। तो अभी आपको मैं सीधा लेके जाता हूँ अपने ट्रेड पे। सबसे पहले आप मेरा ट्रेड देखो, ट्रेड क्या था, उसकी टाइमिंग क्या थी। ठीक है गाइस, ये था मेरा 34,500 की पी का ट्रेड।
आप लोग को दिख रहा होगा, इसको एंड कर देता हूँ क्योंकि ट्रेड्स बहुत सारे लिए थे आज, वॉलेटिलिटी बहुत होती है तो ट्रेड भी ज़्यादा होते हैं। गाइस सबसे पहले ये ट्रेड्स देखो आप, थोड़ा जल्दी वीडियो बनाएंगे, ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे इसको। ये ट्रेड्स देखो 45, 35 एंड उसके बाद आप देखोगे 22, यहाँ तक मैंने इसको बाय किया है, ठीक है। आप टाइमिंग भी देख सकते हो, टाइमिंग क्या थी मेरा 1:11, 1:12, 1:17, इस टाइम रेंज में मैंने बाय किया एंड मेरा 97, 239, 222 ये सब मेरा सेल हुआ है, ठीक है। उसके बाद मैंने काफ़ी सारे ट्रेड इन बिटवीन भी करे हैं, तो मुझे ऑलमोस्ट इसके अंदर 1,75,000 का प्रॉफिट इसमें आया, ठीक है। एंड then मैंने कुछ ट्रेड कुछ कॉल में भी किए थे इसमें मुझे 26,000 समथिंग इसमें आए थे मुझे, ठीक है। तो ऑलमोस्ट 2 लाख से ऊपर का ही प्रॉफिट है आज का। अब हम सीधा चलते हैं कि क्या था उसके पीछे का एनालिसिस, वो देख लेते हैं। गाइस 1 मिनट का चार्ट मैंने ओपन किया हुआ banknifty का, 1 मिनट का चार्ट है, ठीक है गाइस। हम पहले आज का ओपनिंग से देखते हैं, ठीक है। ये आज की ओपनिंग थी। मैं जनरली वैसे मैं लेने को ट्रेड में स्टार्टिंग में भी ले सकता हूँ, बट क्या होता है कि थर्सडे वाले दिन प्रीमियम बहुत हाई होते हैं, तो प्रीमियम गिरते ज्यादा हैं चलने के बजाय गिरते ज्यादा है, तो ऑप्शन बायर को काफी ज्यादा रिस्क होता है बाइंग करने में स्टार्टिंग में। तो मैं कोशिश करता हूँ कि एंड के टाइम पे मैं बाय करूँ, ताकि उस टाइम पे पैनिक में प्रीमियम ऊपर चढ़ते हैं। आपने अगर ग्रीक नहीं पढ़ा तो ग्रीक का कॉन्सेप्ट ये होता है कि जब कोई पैनिक आता है, जब वॉलेटिलिटी हाई होती है तो प्रीमियम चढ़ते हैं, तो उस टाइम पे हमें ज्यादा बेनिफिट होता है ऑप्शन बायर को ओनली। अब हम देखते हैं यहाँ पे अगर आप गाइस देखोगे, ये देखो सुबह ओपनिंग के टाइम पे एक हैमर बनाया है, ठीक है। कंटिन्यूएशन कैंडल यहाँ पे आई है, ये ठीक है। यहाँ पे हम वॉल्यूम भी देख रहे हैं ठीक ठाक, ये भी वॉल्यूम था, ये भी ठीक ठाक वॉल्यूम है। उसके बाद ये लो नहीं ब्रेक हुआ, थोड़ा सा नीचे आता है, ऑलमोस्ट इसी सपोर्ट से ये ऊपर चला जाता है। अब ऊपर जाता है तो कहाँ तक जाता है देखते हैं एक बार, यहाँ से कितना पॉइंट मिला अगर हमने बाय किया होता तो। मैंने नहीं करा, मैं आपको जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूँ, क्योंकि ये लो नहीं ब्रेक हुआ और हैमर के बाद कंफर्मेशन candles भी आ गई, तो हमारा जो टारगेट था वो ऑलमोस्ट 35,100 से लेके 35,430 तक गया, ठीक है। कोई बात नहीं, जो हमने जो ये जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मार्क की है ना, ये जो आप लाइंस देख रहे हो हॉरिजॉन्टल लाइंस, मेरी पीछे की वीडियोस जाके देखो, मेरी सपोर्ट रेजिस्टेंस वाली वीडियो जाके देखो, आपको समझ में आएगा कि मैंने लाइन क्यों ड्रॉ करी है, ट्रेंड कैसे देखते हैं। अब मैं बार बार हर वीडियो में नहीं दिखाऊंगा, टाइम वेस्ट होता है। तो ये सब आप जाओ उन वीडियोस में देखो, आपको सब कुछ मिलेगा। ये लाइन जो है सपोर्ट रेजिस्टेंस वाली लाइन है, जो मैंने लास्ट वीडियो में सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये जो हमारा एक बहुत अच्छा सपोर्ट था ऊपर में, इसलिए banknifty ऊपर नहीं जा पाया। सबसे पहला ट्रेड तो मुझे यहीं पे मिल गया था, लेकिन मैंने पिक नहीं करा। क्यों? अगेन रीजन वही है कि सुबह के टाइम मैं ऑप्शन बाइंग को अवॉइड करता हूँ। ये हमारा बना था ऊपर इन्वर्टेड हैमर, यहाँ पे हमारी कंफर्मेशन आ गई। वॉल्यूम हल्के फुल्के थे, ज्यादा नहीं थे, बट स्टिल कंफर्मेशन थी, बट मैंने ट्रेड नहीं लिया। कोई बात नहीं, आगे चलते हैं।
ठीक है। इसको ट्रेड ले सकते थे हम, बट नहीं लिया। आगे चलते हैं, जहां पे ट्रेड लिया क्यों लिया वहां पे बात करते हैं। गाइस पूरे दिन की जो रेंज थी ये आप देखो कि ऑलमोस्ट 10:08 से लेके 12:42, ठीक है, कितना हो गया, ऑलमोस्ट 2.5 घंटा से ऊपर का ट्रेड वो था, ये रेंज था, पूरा ब्रेक हुआ, सॉरी ये वाली रेंज, ये वाली 12:11 तक, तो 10:08 से 2 घंटे का जो रेंज था, पूरा 2 आवर्स का रेंज यहाँ पे ब्रेक करता है यहाँ पे। एंड अगर आप वॉल्यूम देखोगे तो पूरे दिन के सबसे ज्यादा वॉल्यूम यहीं पे आए हैं। ये आप देखो, ये पूरा जो रेंज था वॉल्यूम नहीं था, बट यहाँ पे वॉल्यूम आया इधर ब्रेक करने पे, ठीक है, यहाँ भी वॉल्यूम आए। तो इन दोनों ब्रेकिंग candles पे वॉल्यूम आए, यानी ब्रेक डाउन पे वॉल्यूम्स आए हैं। उससे पहले हम रिजेक्शन देख रहे थे, ये अपवर्ड रिजेक्शन हम देख रहे थे, उसके बाद ये वॉल्यूम, that means कि जो बिग प्लेयर्स हैं वो शॉर्ट्स में बैठे हुए थे, उन्होंने अगेन यहाँ पे क्वांटिटी शॉर्ट मारी है। अब हम कॉन्सेप्ट देखते हैं कि हमें शॉर्ट कहाँ पे लेना था। मेरा जो शॉर्ट था वो 1:10 1:12 के पास था ना, तो देखते हैं मैंने क्या देख के लिया था, ठीक है। तो ये तो 12 बजे की स्टोरी है। अब आप देखोगे तो जो सपोर्ट रेजिस्टेंस हमारे मार्किंग है, हमें कुछ भी नहीं छेड़ना है, support resistance as it is रहेंगे, कुछ फ्रेश कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क नहीं करना, जो पहले के मार्क्ड है हमारे डेली टाइम फ्रेम वाले या आवरली वाले, उन्हीं को मार्क रखना है। आगे चलते हैं, ऊपर जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे ये रेंज ब्रेक हुई थी, यहाँ पे ये वाला रेंज ब्रेक हुआ, वापस ऊपर गया, यहाँ पे आया, ठीक है, बट रिजेक्शन देके आगे नीचे। तो जब यहाँ पे इसने इसको ब्रेक करा, अब आप ये देखो जैसे जैसे जो जो ये सपोर्ट ब्रेक कर रहा है अच्छे, ये वाला हमारा था, यहाँ पे ब्रेक हुआ, अगेन वॉल्यूम मिले मेरे को, फर्स्ट वॉल्यूम सेकंड वॉल्यूम, यानी कि सेलिंग कंटिन्यू है, सेलर बहुत ज्यादा एक्टिव है, बायर्स वहां पे वीक पड़ता जा रहा है, हर एक डाउन साइड में बायर वीक पड़ रहा है। तो वहां से समझ में आया कि नहीं ट्रेंड वीक ही रहने वाला है आज का, लेकिन कहाँ तक और कैसे वो देखते हैं कि चाल कैसे पकड़नी थी। गाइस ये वाला नीचे वाला सपोर्ट भी ब्रेक हो चुका है, यहाँ पे देखो अगेन वॉल्यूम आए हैं, और जब जब वॉल्यूम आ रहे हैं वॉल्यूम बढ़ते जा रहे हैं, वॉल्यूम बढ़ रहे हैं, वॉल्यूम बढ़ रहे हैं, जब जब ये सपोर्ट ब्रेक कर रहा है वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, ठीक है। इंडिकेशन मिलता जा रहा है हमें कंफर्म। अगर आपको प्राइस एक्शन आता है, you can do wonders, literally you can do wonders. आपको पता होना चाहिए कि क्या हो रहा है मार्केट में। तो कंफर्म सिग्नल था कि मंदी तो है, मतलब सेलर्स तो एक्टिव है, बायर कहीं ना कहीं वीक हो रहा है, सेलिंग वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है, जब जब एक सपोर्ट ब्रेक होता है सेलिंग वॉल्यूम बढ़ रहा है, ठीक है गाइस, ये वाला भी ठीक है। अब हमें क्या करना था, जब ये वाला, जब भी कोई सपोर्ट ब्रेक होता है तो उसके ऊपर निकलता है कि नहीं निकलता वो देखना होता है विद वॉल्यूम। तो ये वाला सपोर्ट ब्रेक हुआ, नीचे तक आया, ऊपर जाता है, यहाँ पे क्या बन गया, इन्वर्टेड हैमर अगेन, ठीक है, यहाँ पे अगेन इन्वर्टेड हैमर बना, यानी कि प्राइस ऊपर गया बट रिजेक्शन आ गया, ये रिजेक्शन था, ठीक है, रिजेक्शन दिया, इसको हम ड्राइंग को रिमूव करते हैं। यहाँ पर रिजेक्शन देने के बाद में जब यहाँ पे ये इधर रिजेक्शन दे दिया था तो मैं यहाँ पे शॉर्ट्स में कन्वर्ट हो गया था। ठीक है, मैंने कुछ यहाँ पे कहीं पे मैंने शॉर्ट्स बनाए, ये सारे मैंने शॉर्ट्स बनाए थे यहाँ पे। ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर अगर क्लोजिंग आती, अब क्यों मैंने शॉर्ट्स क्रिएट करे, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वीवैप भी है, आज का वीवैप भी यही है, और आज का जो ये सपोर्ट वाला एरिया था जो अब रेजिस्टेंस बन गया है उसको ऊपर क्लोजिंग नहीं आ रही है, तो that means कि मुझे शॉर्ट में बैठना था, मैं बैठ गया था यहाँ पे। अब आप देखोगे इन्वर्टेड हैमर एंड उसका कंफर्मेशन कैंडल मुझे यहाँ पे मिला विद वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या था, राइजिंग है, अगर आप देख रहे हो राइजिंग वॉल्यूम है, जब जब सेलिंग के वॉल्यूम आ रहे राइजिंग है, कंफर्म हो गया कि मंदी तो आनी है, कहाँ तक आनी ये नहीं पता है, बट नीचे मेरे सपोर्ट मार्किंग है, that means कि यहाँ तक सपोर्ट तक तो आएगा ना, मेरे जो सपोर्ट्स मार्किंग, जो सपोर्ट्स ब्रेक हो रहे हैं सुबह से, हर एक सपोर्ट ब्रेक हो रहा है तो ये भी ब्रेक होगा या फिर यहाँ तक आएगा, यानी कि यहाँ तक तो मुझे था। अब ऊपर चलते हैं, इसने क्या करा, यहाँ पे मेरे को बाय कराने के बाद ये वापस से ऊपर जाता है, बट आप अगेन देखोगे ये वाला था हमारा रिजेक्शन वाला, इसके ऊपर जाता है, वॉल्यूम नहीं है। अगेन मुझे एटलीस्ट जो मेरा जो ये ब्रेक, मुझे एटलीस्ट इससे या इससे ऊपर वॉल्यूम चाहिए और एक क्लोज चाहिए मुझे वीवैप के ऊपर, यहाँ पे एक क्लोज चाहिए मुझे, तब मैं अपनी पोजीशन स्क्वायर अप करूंगा, अदरवाइज मैं अपनी शॉर्ट की पोजीशन नहीं स्क्वायर अप करता। ठीक है, स्क्वायर ये नहीं आया इसके ऊपर, कैंडल नहीं बनी ऐसी, कोई वॉल्यूम नहीं आया मुझे यहाँ पे, वापस से नीचे जाता है। जैसे ये वाला लेवल अगेन करता है, मैंने आपको क्या बताया, जब जब एक नया लो ब्रेक हो रहा है वॉल्यूम्स आ रहे हैं, है ना, जब ये ब्रेक होता है तो आप देखोगे, ये देखो, ये था परफेक्ट, जो बोलते हैं कि शॉर्टर्स ने जो परफेक्ट शॉर्ट्स बनाए और जिस तरीके से उन्होंने अपनी पोजीशंस को चाहे स्क्वायर अप किया है चाहे और एडिशन करा है, इसको बोलते हैं परफेक्ट। ठीक है, यहाँ पे वो लोग कंफर्म थे और टाइम भी अच्छा खासा हो चुका था, क्योंकि इसी टाइम के आसपास जो है, हाँ 1:45 बजे का टाइम है, इसी टाइम के आसपास जो है एक्चुअल में जो बायर और सेलर एक्टिव होते हैं मार्केट में, क्योंकि उन्हें पोजीशन स्क्वायर अप करनी होती है, एंड का टाइम होता है। ये एक और हमें वॉल्यूम मिल गया, बढ़ते हुए इंक्रीजिंग वॉल्यूम थे, कंफर्मेशन आ गई, पोजीशन नहीं स्क्वायर अप करी हमने, क्योंकि ना तो हमें कोई हैमर मिल रहा है, ना उसकी कंफर्मेशन कैंडल मिल रही है, ना हमें वॉल्यूम्स मिल रहे हैं, तो पोजीशन क्यों स्क्वायर अप करेंगे हम, कोई रीजन ही नहीं है, है ना। ठीक है, हमारा शॉर्ट अभी तक एक्टिव है। मैंने अपनी पोजीशन कहाँ पे स्क्वायर अप करी वो दिखाया था आपको। मेरी पोजीशन स्क्वायर अप हुई है 239, 222, यानी कि ऑलमोस्ट टाइम देखेंगे अगर हम 145, 212, 145 212 के अराउंड ना। आ जाओ गाइस वापस से इसी में 145 212 के अराउंड हमने पोजीशन स्क्वायर अप करी। यस, ये रहा। तो 145 पे तो जो नॉर्मली कर ली, क्यों करनी थी, क्योंकि यार ऑलरेडी इतना प्रॉफिट आ रहा था, तो मैं हमेशा हाफ या 60% 70% बुक कर लेता हूँ। तो पहला मैंने यहाँ पे बुक करा क्योंकि मेरा सपोर्ट एरिया भी था। ध्यान दो, मैंने क्या बोला था कि मुझे ये पता था कि सपोर्ट तक तो आएगा, तो सपोर्ट तक आया, मैंने बुक कर लिया। अपने खुद के एनालिसिस से कभी भी आप चीटिंग मत करो, जो आपने सोचा है, जो आपका प्लान है उस पर रहो। तो पहला मैंने यहाँ पे बुक कर लिया। सेकंड, जब अगेन यहाँ पे जाता है नीचे तो मुझे वॉल्यूम का कंटिन्यूशन नहीं मिला। भाई जब जब नीचे जा रहा था तो वॉल्यूम बढ़ रहे थे, बट यहाँ पे वॉल्यूम बढ़े नहीं, यहाँ वॉल्यूम कम हो गए। तो जब वॉल्यूम कम हुए तो मैंने 212 के अराउंड पे ऑलमोस्ट यहाँ पे कहीं पे मैंने पूरा बुक किया, क्योंकि अगला सपोर्ट यही था, नेक्स्ट सपोर्ट। या मैंने पूरा बुक करा एंड मैं तेजी में आ गया। तेजी में कहाँ पे आया मैं, एक बार हम वो भी देख लेते हैं। गाइस मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ बार बार, क्योंकि आपको भी इस तरीके से ट्रेडिंग करनी है तभी आप पैसा बना पाओगे। ये है 2:04 का, 2:04, 2:14, ठीक है। इस टाइम पे मैं तेजी में कन्वर्ट हो गया था। 2:04 और 2:14 ये भी देख लेते हैं, 2:14 और 2:04, ये वाला जो पूरा एरिया था मैं यहाँ पे बुल्स में कन्वर्ट हो गया था। क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पे जब नीचे जाती हुई candles मुझे वॉल्यूम नहीं मिले तो मुझे लगा कि अब ये रिवर्सल पकड़ेगा, क्योंकि ये सपोर्ट एरिया है। सपोर्ट लिया, रिवर्सल लिया यहाँ पे, एंड ये देखो जब ये ऊपर गया है, ये जब ये ऊपर गया तो वॉल्यूम आया यहाँ पे, ठीक है। अगेन सपोर्टिंग कैंडल मिली और यहाँ से रैली कर गया, ठीक है। ऑलमोस्ट 200 पॉइंट का रैली यहाँ से अपसाइड रैली हुआ। अब जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कॉन्सेप्ट कि लास्ट में हम जो करते हैं 250 240 वाला 3 o'clock वाला ट्रेड, वो आप ये वाला देख सकते थे। ये टाइम है 2:40 का। अगेन ऊपर में कुछ candles बनती हैं, बट कुछ इन्वर्टेड हैमर टाइप की candles कुछ बन रही हैं, ऊपर में रिएक्शंस दे रही हैं। सपोर्टिंग कैंडल आया, आपको यहाँ पे शॉर्ट बनाना था, ये एसएल डालना था। ये कितना है लेवल देख लेते हैं एक बार। 34,600 पे शॉर्ट था, 34,740 का स्टॉप लॉस था और आपको दे गया है 34,400, यानी कि 200 पॉइंट ऑलमोस्ट दे गया आपको। गाइस 240 पॉइंट्स आपको यहाँ पे दे गया। अब अगेन हम चलते हैं ये वाला 3:13, 3:13 पे आप देखोगे अगेन सेम रिजेक्शन आई है। ये रेजिस्टेंस लेवल था, यहाँ पे ऊपर गया, रिजेक्शन दी, सपोर्टिंग कैंडल आई, यहाँ पे शॉर्ट बनाओ, नीचे में बुक करो कहीं पे भी, वो आपकी मर्जी है। मैं जनरली 3 बजे के बाद 150-200 पॉइंट में अपना ट्रेड बुक कर लो, क्योंकि इससे ज्यादा नहीं मिलता। ठीक है गाइस, इस तरीके से आपको ट्रेड्स पिक करने हैं। सबसे पहले ट्रेंड देखो, आप उसके हायर टाइम फ्रेम पे जाओ, ट्रेंड वॉच करो, उसके लोअर टाइम फ्रेम पे आओ, सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करो। Then intraday player, खासकर जो इंट्राडे प्लेयर होते हैं जिनको इमीडिएट एक्शन लेने होते हैं, 1 मिनट 3 मिनट का चार्ट ओपन करेंगे, जितना प्राइस एक्शन है वो देखेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस के आसपास जो प्राइस एक्शन आ रहा है उसको वॉच करके आप ट्रेड लेंगे ऑप्शन बाइंग में, एंड then तुरंत एग्जिट। ट्रेड पिक करना है, एग्जिट लेना है, पिक करना है, एग्जिट लेना है। आपको ज्यादा ट्रेड नहीं करना। दिन के आपको मैं कह रहा हूँ थर्सडे वाले दिन आप 3-4 बेस्ट ट्रेड पकड़ लो, आपके लिए इनफ है, ठीक है। हाँ, रिस्क भी रहता है, ऑब्वियसली रिस्क रहता है, इसलिए मैं जो एंड वाला टाइम होता है ना, 1 बजे से लेकर 3:30 बजे का, उस टाइम पे ट्रेड पकड़ो। उससे पहले वाले में रिस्क हमेशा रहेगा क्योंकि प्रीमियम मेल्ट होगा, ठीक है गाइस। तो आज का वीडियो इतना ही था। अगर आप लोगों को कुछ सीखा है इस वीडियो से तो please like, subscribe and share जरूर करें, एंड कमेंट जरूर करें। अगर आपको कुछ भी पसंद आया कमेंट करें, ठीक है गाइस। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, कुछ एक नया कंटेंट लेके आता हूँ मैं। Okay, bye bye, take care.